अजी साथी, कैसे आप सही में आथा हूंधाएं? से आप सभी शाथिकों को शागत करता हूं, आपके अपनी परिवार, जैएक लासे मेरे पर। उम्मीद करता हूं, साथ ही आप सभी अच्छे होंगे, और स्फस्थ होंगे, और निरंदर अपनी पढ़ाई को जोस और जुरून के साथ जारी कर रहे होंगे ताति हम हिस्ट्री में बात कर रहे थे तुकलक वंस के बारे में जो कि दिल्ली सल्तनत का एक ऐसा वंस है जिसने दिल्ली सल्तनत पर सबसे अधिक समय तक सासन किया तो आए जानते हैं कि दिल्ली सल्तनत है ना दिल्ली सल्तनत पर पहला वंस किस वं सब्राम वन्स जिस से हम्म्मुलुग वन्स के वी नाम से जानते हैं साथ की ओमं लुग सब्द का मतलभ होता है सोटंत्र माता प्ता से उत्पंन हुआ डास तीके सोटं त्र्माता से उत्पंन होा दास आगे साथ कर रहे neigh दॉवारा महम्मद विन तुकलक और इस इस्थापन किस ने गी थी खिल्जी वन्स के अंतिम सासक या वह कुछ समय के लिए सासक बनने की चेश्टा की थी खुसरोसा खुसरोसा की हत्या करने के बाद एक उसका सेनापती हुआ करता था कौन तुकलक गाजी यानि गयासुद्दीन तुकलक गयासुद्दीन तुकलक ने साथियो किस वंस की स्थापना की थी तुकलक वंस की स्थापना की थी और साथियो दिल्ली सल्तनत के सासकों में सबसे पहले सिचाई के लिए नहने बनवाने का काम किया था इसी सासक ने और लगभा के साथियों कब 1325 इस्वी में इसके पुत्र द्वारा इस्थित दिल्ली के अफगानपुर के निकट लकडी के महल में दवकर चातियों क्या हो जाती है सौरे 550 इसफ़े mortar missions खालि ऑड़ें किसके बारे में अब हम बात कर रहे थे महमध बेन दुकणक और हमने जाना कि तुकर वंस्थापनर कि थी वो किस ने रहा हम्मधिन के दॉस्तक बारे कि गयी थी औप हम जानेगे यहां मेरे पैर बच्चों किसके बारे में जानेंगे महमद बिन तुकलग के बारे में जानेंगे ठीख के चलिए पैन ले लें ले रही है तो यहाँ पर हमने देग yapmış आति हो इस रखती का वास्तर नाम क्या था फकरुद्दिन या फिर इस वक्ति को जोना खा के नाम से जानते थे गद्धी पर यह मुहम्मद बिन तुकलक के नाम से बैठा था तो गद्धी पर किसे नाम से बैठा था मेरे प्यारे बच्चो मुहम्मद बिन तुकलक के नाम से गद्धी पर बैठा था दिल्ली सल्तन तो क साल के सासकों में सवसे अधिक विद्वान, सवसे अधिक पड़ा लिखा और सवसे अधिक कानून का ग्याता बोल सकते हैं या फिर कुसल वे सिक्षित सासक था लिकिन इसके साथ बहुत सारी ट्रेजडी हुई और ये दिल्ली सल्तनत को ठीक तरे समाल नहीं पाया है ना 1333 में इसके दरवार में मौरक को निवासी कौन आता है मौरक को यात्री आता है इबन बभुता उससे ये बहुत ज़्यादा क्या होता है मेरी प्यारे बच्चो प्रभावित होता है और जब ये इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है तो उससे क्या नियुक्त कर ल सासनकाल को 23 प्रांतों में बांटा बताया था कि उस समय दिल्ली सल्तनतिका जो परसासन था वो 23 प्रांतों में विवक्त था सिर्फ कस्मीर और बलुचिस्तान को चोड़ कर सलागभा के संपुण आखंड भारत इसके अंदरगत आता था ठीक है चलिए आगे साती हो यहां पर इसने सबसे पहला काम क्या किया कि दौव छित्र में इसने करवरदी करने के साथ इसके साथ बहुत बड़ी गटना गटित हुई कि उसी समय अकाल पड़ गया तो जिससे किरसी में सुधार के लिए और योगदान के लिए इसने विवाग की गटन किया जिसका नाम था जिससे कि आप इसकीन पर देख पा रहे होंगे दीवान ए कोही तो विवाग कौन सा था मेरे प्यारे बच्चो दीवान ए कोही विवान ए कोही नामक विवाग की इसने क्या कर दी इस्थापना कर दी ठीक है चलिए हमने जाना सबसे पहला इसने दोआब छेतर में क्या किया मेरे प्यारे बच्चो करवरद्दी कर दी करवरद्धी करने के साथ अकाल पड़ा तो इसने विभाग होना है कौन सा दीवान ए को ही दूसरा साथियो इसने राजधानी को दिल्ली से बदल कर देवगिरी कर दिया और देवगिरी का नाम बदल कर क्या कर दिया दौलताबाद कर दिया साथियो नाम तो इसने कर दिया दौलताबाद लेकिन वहां से ये अपने पूरी के पूरे सासन को समाल नहीं पाया और वापस से ये दौलताबाद से दिल्ली इसने राजदानी पनाली आप टाइम देख सकते हैं कव कव इसने जारी की साथियो फिर इसने बाद में संकेतिक जारी की और भारत में जो मुद्रा जारी की जाती है वो भी संकेतिक मुद्रा जारी की जाती है वरतमान समय में अगर हम 2000 रुपे के नूट की बात करें तो लगभग 3 रुपे 25 पे सो उसकी कोस्ट आती है और 3 रुपे के आसपास सिया पौने 3 रुपे के आसपास किसकी कोस पुराने समय में चांधी के सिक्के सोने के सिक्के चलते थे तो जैसे जैसे चांधी का उत्पादन था कम होता था तो रेट बढ़ता था इसी कारण से इसने संकेतिक उद्रा जारी कि और संकेतिक उद्रा जारी करने का जो सबसे पहला काम किया था वो चीन से शुरू हुआ था ठीक है तो संकेतिक करने की योजना बनाते समय इसने देखा कि इसने चीन के राजा को साथ लिया और मिस्र के राजा को साथ लिया लेकिन चीन में तख्ता पलट हो गया और चीन के राजा को हटा दिया गया जो इसने लगबक सातियो दो लाग पिचसतर हजार की सेना थी उसको क्या हुआ उसको इ कमी आएगी तो इसी कारण से मेरे पहले बिच्चों राज को उसमें बहुत बड़ी कमी हमें देखने को मिली साथ यो पांच माहें आपका कराचिन का आकरमण कराचिल के आकरमन क्या हुआ तिब्बद में पड़ता है कराचिल साथ यह जा रहा था तो जैसे जा रहा था और गिलेशियनों के फटने के कारण काफी अधिक इसकी सेना क्या होगी उस उससे प्रभावित हो गई ठीक है चलिए आगे देखते हैं आगे हमने क्या पढ़ा था ठीक है चलिए चाहती इसके समय पर ही विजयनगर सामराज है जो हरीहर बुक्का हसन गंगुने बहमानी सामराज है और मद्रवी जैसे सुतंदर राज्यों के स्थापना हुई मतलब जो तच्छन भारत को कवर किया गया था खिलजी के समय ठीक इसने उसको मतलब छोड़ दिया उलेमाओं के कहने पर यह उस्र में खराज नामक सिर्फ दो ही कर सुईकार करता था बागी सभीकर इसने साथियों माफ कर दिये थे मैं पहले बता चुका हूँ उस्र क्या है और खराज क्या है साथ ही इसकी मरत्यू 20 मार्स 13 से क्यामन को हट्टा में इसकी मरत्यू हो जाती है और ये सिर्फ हिंदूओं के एक पिर्मुक तोहार और वो तोहार कौन सा हुआ करता था होली के तोहार में भाग लिया करता था साथ ही इसके बादे बारे में आया फरोज सहा तुकलक ये मान के चलो कि एक जन्म से ही हिंदू था क्योंकि जन्म से हिंदू होने का मतलब है कि इसका जो जन्म हुआ था इसकी माता हिंदू थी और माता का नाम बीबी जैला था तो इसका जन्म एक हिंदू इस तरीके गर्व से हुआ था आगे चलेंगे इसने 24 कष्ट दायक कर होते हैं उनको साब्थ करके सिर्फ पांच तरीके ये कर लिया करता था और इसने सिचाई जैसे क्या बोला यहां पर इसने वली नाम नया कर लगाया था जो सिचाई का एकवटेदस भाग लिया जाता था चलिए वली को बाद में चेंज करकर सर्व कर दिया गया तो जजिया कर लेता था है गेर मुसलिम धार्मिक कर था एक दार में कर होता था जो गेर मुसलिमों से लिया जाता था और इसने फिरोसा तुकलंग ने ब्राहमनों पर भी जजिया कर लगा दिया था असल मेरे पैरे बच्चों ये जजिया कर होता था ये ब्राहमनों से नहीं लिया जाता था विद्वा इस्तरियों से नहीं लिया जा सकता था और जो लोग दिव्यांग हैं उनसे ये करर नहीं लिया जा सकता था चाहें वो गैर मुसलिम क्यों ना हो ठीक है तो गैर मुसलिम धा लेकिन इन लोगों को छोड़ दिया गया था ब्राम्मण विद्वा इस्तरी अनात बच् लेकिन इसे ब्रह्मनों पर लागू कर दिया था जकात कैसा हुआ करता था मुसलिम धार में कर हुआ करता था खराज कैसा हुआ करता था गैर मुसलिम किर्शी कर हुआ करता था ठीक है उस्र क्या हुआ करता था मेरे साथियो मुसलिम किर्सी कर हुआ गरता था खुम्स लूटे हुए धन पर कर था कैसा था खुम्स लूटे हुए धर पर कर था साथ ही इसका जो खुम्स कर हुआ गरता था मैं आपको अगर थोड़े छोटे कम सब्दों बताने के कोशच करूँ जो खुम्स हुआ गरता था मेरे प्यारे इसका जो बाद में भाग बसता है, एक वटे बांच, ये रखता था राजा, लेकिन ऐसा था पूरे दिलली सल्तनत में पिरसासक है ना, ये राजा रखता था, ये रखता था सेना, लेकिन दो सासक हुए सात्यों कौन से, एक तो ये मोहमद विन तुकलक, और एक हुआ आपका अलाउद्दीन खिल जी तो इन साथियों दोनों ने क्या करिया कर चार वटे-पांच सा ले लिया ठीक है तो चार वजब एक वटे-पांच दिया साथियों सेना को ये दोनों ऐसे सासक हुआ करते थे ठीक है अब नहीं होगा ना वैसे हो जाता है करना ही पड़ेगा ठीक है च इसने बारे सो बाग लगाए और पांच नहीं नहेरों का निर्मान करवाया इसने प्रमुग नगरों के स्थापनागी जैसे के हिसार फिरोजा जॉनपुर फिरोजा वाज जो की दिल्लिम पड़ता है जो इसे सरवादिक प्रिय था और इसने सेनिकों के पदों को वनसानुग भेज सकता है मतलब वाँ समझ सकते हैं इसकी अस्फल्दा का मुख्य कारण क्याता कि नए और कुसल सैनिकों की इसने रोक लगा दी थी अभी आर्मी पुलिस फोर्स अगर ऐसा कर दिया जाए कि क्या अगर दिया आए सैना के पदों को वनसानुगत कर दिया जाए तो अन्ट् करने वाला बंदा होता है कि भाई काम का सबसे हुस्यार बंदा है और बड़ी तारीफ होती है उस बंदे की ठीक है लेकिन असली खेल अभी सुरू होता है काम से पहुंचा इस्कूल से उस्पर बुलेंगे इस्कूल से पहुंचा वह जिले में तो जिले में और मिलेंगे मा लगबग 23-24 करोड़ों की प्रिजन टाइम पर यूपी की पॉपुलेशन है अगर लगबग 60% आवादी माने तो 60% युवा है अगर वो 10 करोड़ से अधिक मान के चलो कि 14-15 लाग फारम भड़ दी जाते हैं कभी कभी 100 विकेंसियों के लिए ठीक है तो अगर वो वहाँ पर वो बंदा फाइट करने लगा कैसी किसमत होगी उसकी ठीक है फिर जो उसका हुस्यार है गाउं उस तर तक क्योंकि उससे बड़े बड़े तेज और धुरेंदर उसे वह हाँ पर मिलेंगे ठीक है तो ऐसा नहीं है कि नए सेनकों को वंसानोगत नए सेनकों को मौका नहीं दिया जाना चाहिए तो आप गाउं में सबसे हुस्यार है मैटर नहीं करता जब वेकेंसी आती है मेरे पैरे बच्छों अगर आईएस पीसस की बात करें तो जिले में एक बनता है ठीक है पीसीस की बात करें तो जिले में तीन मंते हैं अगर जेए की बात करें तो दस बनते हैं पूरे जिले मेहना दस से बारा पंदरा लेकिन आपको उस दस से बारा पंदरा में एक बास सोचके दिखाई देनी है कि अगर एक जिले से एक केंडिर बढ़ती होगा या एक प्रदेश से एक एंडर भड़ती होगा तो वह मैं हूँगा मैं देखूँगा कि मेर्ट से जादा मेहनत कोई आखिर कैसे कर सकता है ठीक है तो दिन रात लाग जाओ खाना छोड़ दो पीना छोड़ दो अब कुछ छोड़ दो ठीक है दिन रात पढ़ाई भी लग जाओ और जादा जादा टाइम जो बरवाद कर रहे हो ना वो कम कर दो ठीक है दीवा ने खेरात नामा की विबाग की स्तामना की जो विद्वावे अनात इस्त्रियों के लिए होता था उनके रक्रकाफ रोजगार दफ्तर खुलवाए दारुल सिफा एक अस्पताल खुलवाया और दीवा ने इम्तहाक एक चीज़ खुलवाई ठीक है चलिए इसने जग अगर आपको बता बता के चलें कि टोपरा का जो इस्थम्बलेख है वो साथी कहां पर है तो कहां पर पढ़ता अब टोपरा कहां पर है अम्बाला अम्बाला हर्याना के अंदर पढ़ता है टोपरा वाला इस्थम्बले ठीक है चलिए आथम का था इसने हमने लिखी तारीक ए घ्रोसाही जो इसने स्वयम लिखी थी चलिए कि अना कि एक सब्सक्राइब इसे देख इनको देखिए सबसे महत्तपूर्ण चीज है फिर चलते हैं हम आगी की तरफ चलिए कि अना कि घप जो कि कि अना कि अचलिए भागश जरTe चलिए मेरे प्यारे वैच्छो अब चलते हम आगे की तरफ ठीके चलिए चलिए आज हम इस पे चलते हैं नोट 3 चलिए आज हम आगे हम आगे की तररौल की तर में हम चलते हैं स्क्षे की तर तर झाल झाल चलिए अब हम चलते हैं कहां पर अब कुछ इंपोटेंट मतलब तीन से चार फैक्ट है किसके फिरोज सा तुकलक से चुड़े हुए अगले पांच में उसके बाद बात करते हैं और एक दिल्ली सल्तनत का बहुत ही छोटा और अनमहत्पुर्ण वंस कौन से साथियो सायद वं हम इसी पर करेंगे ठीक है तो हम करेंगे इसी पर ठीक है चलिए वाइट से लिख लेंगे क्या दक्कता रही है कि क्या चीन है आले लिख दिया अब बै देख ना क्या हो गया एए चलो अब अब बात ना इस पर चलाएंगे यही ना ठीक है चलिए ठीक है अब इस पर चलाएंगे ना हम जिस पर पर्मनेंट चलाते हैं उसी पर चलाएंगे ठीक है चलिए चलिए साथि अब हम जानते हैं एक लेखाक हुआ करता था जाहिया बिन एहमद सरहिंदी एक लेखा हुआ करता है मेरे पैरे बच्चो याहिया बिन एहमद सरहिंदी ताथियो एक इसकी पिरसिद्ध पुस्तक है इस राइटर क्या है मेरे पैरे बच्चो एक पिरसिद्ध पुस्तक है कौनसी तारीख ए मुबारक साही कौनसी पुस्तक है मेरे पैरे बच्चो तारीख ए मुबारक साही मतलब यह सायद वंस के सासन काल में मुबारक साहा के दरवार में रहा करता था यह वाला जो लिख गए तारीख ए मुबारक साही ठीक है इस पुस्तक में यह जो पुस्तक है इस पुस्तक में किसके बारे मताया गया है यहिया बिन एहमद सरिंदी की पुस्तक कौनसी है तारीख ए मुबारक साही इसमें किसके बारे में बताएगा मेरे पैरे बच्चो तो फिरोज सहा तुकलक की किसकी फिरोज सहा तुकलक की मेरे पैरे बच्चो किसकी फिरोज सहा तुकलक की नहर परनाली कौन सी मेरे पैरे बच्चो नहर परनाली तो नहर परनाली के बारे में बताया गया है नहर प्रणाली के बारे में बताया गया है तो किसके बारे में बताया गया है कि इसकी नहर प्रणाली कितनी बढ़िया थी कितनी अच्छी थी और किस किस तरीके से हुआ करती थी है ना इसने पांच नहरों का निर्माड गया मेरे पैरे बच्छो और सर्व या फिर बली नामा कर इस वक्ति ने लिया चलिए आगे चलते हैं साथियो इस फिरोजसा तुकलक को सल्तनत काल का अकबर कहा जाता है और दिल्ली सल्तनत का निरंकुष सासक कहा जाता है अब साथियो यह प्रस्ण पराना हो गया कि किस वक्ति को सल्तनत काल या फिर दिल्ली सल्तन का कहा जाता है लेकिन आप से ठो great किकिन कभी कभी में थ्टोड़ा सा ज्यादा आगे हो जाता हूं कि मैं दिख़ाई निय'Sका ना तो आप बात करेंगे किस व्यक्ति ने गहा था तो मेरे प्यारे बच्चे व्यक्ति हुआ करता था एक इत्यास कारते हैं एन्री एलियट उन्होंने बुला था इस व्यक्ति को सल्तनत कालीन अकबर ठीक है तो क्या बुला था हैं री एलियट ने कि इसे कि दिल्ली सल्तनत के अकबर की संग्या दी थी कि संग्या दी थी मेरे वैरे बच्चों दिल्ली सल्तनत के अकबर की संग्या दी थी और इसे क्या वो लजाता था दिल्ली सल्तनत का निरंकुष सासक निरंकुस सासक कहा जाता था क्या का जाता था मेरे पैरे बच्चों दिल्ली सल्तनत का निरंकुस सासक कहा जाता था किस वक्ति को दिल्ली सल्तनत का आपका निरंकुस जो सासक हो जाएगा मेरे पैरे बच्चों कौन हो जाएगा फिरोज सहा तुकलक साथियों इसने आगे काम किया साथियों कौन सी पानी वाली गड़ी भी लगवाई है ना जिसे हम जलगड़ी के नाम से जानते हैं तो इसने क्या लगवाई सूरे गड़ी जलगड़ी रही निर्माण इसी ने कर आया तो पूछे जाएगा कि सूर्य गड़ी और पानी गड़ी का किसने लगवाए था तो इसने लगवाए था है ना कौन सी सूर्य गड़ी वे जल गड़ी इसने लगवाई थी अब साथियों मुझे बताएंगे सूर्य गड़ी वे जल गड़ी इसने लगवाई थी अच्छा सूर्य गड़ी कहां पर है मेरे प्यारे बच्चों सूर्य गड़ी और जल गड़ी कहां पर है बात आएगी न इसको लगवाई लेकिन कहां लगवाई तो मैं आपके बताना चाहूंगा एक सवाल आपके लिए एक मैं बताता हूं, ठीक है? तो सूर्य घडी के बारे में बदाता हूँ जल घडी आप बताएंगे जल घडी कहा पर लगी है दिली में जब आप जाओगे कुतम बिनार परिसर में तो कुतम बिनार परिसर में जैसे ही आपको एंट्री करेंगे तो left hand पर एक garden है उसमें थोड़ा सा अंदर जाएंगे तो यहां पर लगी हुई है शूर्य गड़ी और भली भाची लिखा गया उसको ठीक है है क्योंकि फिरोज सा तुकलक ने ही कुतम विनार का बाद में निर्मान कराया था ऊपरवाली मंजल को ठीक कराया और सेस्ट दो मंजलों का निर्मान करवाया ठीक है चलिए अब साथियो इस वक्ति का जो उत्रादिकारी हुआ करता था तो यहां पर बात करेंगे साथियो तुकलक साह के बारे में थोड़ा सा जान लेंगे ठीक है को दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन एक सीधर रेश्म जानेंगे अब यहां पर जा सकता हमें नहीं है ठीक है चलिए तो हम थोड़ा सा अगले पेज पर बात करते हैं ठीक है या फिर इसे मिटा दें गवार चलो अगला पेज लेंगे कौन सा हमारा कुछ खड़ खड़ जो रहा ठीक है चलिए देखो यहां पर हमने जाना किसके बारे में है कि सॉर्य गया सु पचीस है तेरे सो चॉरी तेरे सो बीस से तेरे सो पचीस है ठीक इसके बाद दूसरा सासक आता है मेरे पैरे बच्चों और दूसरा सासक कौन सा आता है आपका महम्मद बिन तुकलक तो बिन तुकलक लिखेंगे सरफ बिन तुकलक कितने वर्सम तक सासक करता है तेरे सो तेरे सो एक्यामनी से मैं सारे सासक करा रहा हूँ ठीक है यहाँ पर देखेंगे साथी हो कौन सा आएगा रोज साहा तुकलक कौन सा मेरे प्यारे बच्चो रोज साहा तुकलक दिखाई दे रहा होगा ना रोज साहा तुकलक तेरे सो एक्यामन से 1388 चलिए इसके बाद आता है सात्यों मेरे पहरे बच्चों तुकलकसा 1388 से 1390 इसी दो वर्स तक ठीक है इसके बाद आता है सात्यों अबू करक अबू करक सात्यों इसके बाद कौन सा आता है अबू करक और अबू करक के बाद सात्यों मुहम्मद सा मुहम्मद सा है न और इसके बाद आता है सात्यों आपका सिकंदर सा सिकंदर सा ठीक है तो ये लगभग आठ वर्सों तक सासन करते हैं तो 1390 से 1380 तो तीनों व्यक्ति करते हैं देखो मैंने ऊपर रंग बदला लेकिन मैं यहाँ पर रंग कलर बदल लेगा तो अबू कर्क मुहम्मद साथ सिकंदर साथ तीनों सासक हुए और तीनों कुल मिलाकर कितने आठ वर्शत तक सासन किया और इसके बाद मेरे पैरे बच्चो एक व्यक्त तेरे सो अठानवे इसी से चौधे सो चौधे इसी कब तक दिल्ली सल्तना तुकलक वंस का अंतिम सासक कौन सा हो जाएगा यही व्यक्ति हो जाएगा क्या हो जाएगा तुकलक वंस का अंतिम सासक तुकलक वंस का अंतिम सासक तो यह आपके लिए ज्यादा इंपूडेंट रखता है 1398 से रोज साहत तुकलक यह वी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपूडेंट है उपर वाले दो के बताने को याव सकता नहीं है तुकलक सा अब साथियों यह जो रैटर में ने लिखवाई है इसका क्या इंपूडेंस है ना कभी ने बुझाएगा कब से कब तक सासन किया लेकिं रेर केस में आपको सामने सवाल देखने को मिलता है कि निम्न मेंसे कौन सा सासक तुकलक वंसका नहीं है तो आप सिकंदर साह मोहमद साह को अगर किसी वज़े से छोड़ दें ठीक है तो यह आपको अब नहीं तक नामक जो व्यक्ति थे या फिर अभू करक नामक जो व्यक्ति था वह किसमें तुकलक वंसके सासकों में से एक ते नोट डाउन कीजिए से कि साथ ही यह 1398 से नहीं है यह कितना है कि एडियरे सो कि पिचानवी से पांच वर्ट तक सासन गया था है ना और यहां पर पांच कर लेंगे कि चलिए आगे चलते हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कि इसके बारे में है सयदे वंज के बारे मेरे मेरे प्यारे वच्चों आव अभी का हमारा जो टोफिक होगा वह कौन सा होगा सयदेवंस बड़ा ही चुटा सा टोफिक पिक है बढ़े ही कम सब दो में इसे हम पढ़ने की कोसिच करेंगे ठीक है साहिए सायदेवंस का सांस्थाबक जो था वो कौन सा था खरिज खां तो जब तेमूर ने आक्रमड किया हमारे के सपर भारत पर तो ये तेमूर के साथ था ठीक है और तेमूर ने जो पस्मी वाले भाग है उनका सासन दिया तो अगर सयद वंस की बात करें तो सयद वंस से किस्तने सक चोदे से किया सासन किया कब किया किया चो-दे सदने सयद वंस करें सयद वंस का एक संस्थापक ठाहिए था जिए प्यारे बच्चों समря्ट वंस संस्थापक कौन सा हो जाएगा खिरिज खां तो मेरे पैरे बच्चों सयद वंस का संस्थापक कौन सा था खिरिज खां इसने कवी भी सुल्टान की उपादी धारण नहीं की और ये तैमूर के उत्रा दिक तैमूर के प्रतिनी दी के रूम में भारत पर सासन करने लगा और इसने एक मेरे पैरे बच्चों इसने एक उपादी धारण की कौन सी उपादी धारण की मेरे पैरे बच्चों रहयत ए आला किसकी उपादी धारण की रहयत ए आला की उपादी धारण की तो किसकी उपाई धारण की मेरे पैरे बच्चो रायत आला की उपादी धारण की इसके बाद सातियो एक सासक आया इसी वन्सका मुबारक साहा खरेच खां के बाद दूसरा सासक कौन सा आता है मेरे पैरे बच्चो यहाँ पर देखेंगे तो मुबारक साहा अगर सासक की बात करें तो मेरे प्यारे बच्चो कब से कब तक सासन किया तो इस वक्ती ने 1434-421 इस वी तक सासन किया ठीक है अब इसने कितने किया 1421 से लेकर 1434-14 इस वी तक इस वक्ती ने सासन किया तो कब से कब तक सासन किया मुबारक साह ने 1421 से लेकर 1434 तक सासन किया क्यों famous है साथियो क्योंकि मेरे प्यारे बच्छो इस वक्ति के सासनकाल में एक लेखञ रहता था याहिया बिन एहमध उसकी पुस्तक कौन सी है तारीख ए मुआरक साही इस ही वक्ति को वापस से लिखेंगे हम उसकी चर्चा पहले भी कर चुके है तो मुबारक सागे साथनकाल में एक लेखर रहता था याहिया बिन एहमद सरहिंदी इसकी पुस्तक कौन सी है तारीख ए मुबारक साही कौन सी मेरे पैरे बच्चों तारीख ए मुबारक साही तो किस वक्ति को समर्पित है मुबारक साहा को, चलिए यह इसके लिए है, शाथियो आब बात करो कि करो दिखो फेमस क्यों ना है, 14-14 44 तक साधन गया है, अगर 34 मैं से 21 घटाते हैं, तो लगवग मेरी व्यारे बच्छो, तेरे वर्स का समय लगता है, लेकिन यहां पर ध्या लखेंगे पढ़ना वह है जो हमारे पेपर में आएगा ठीक है तो हमारे पेपर के प्रवूंट से इतना ही इंपूडेंट है तो हम इतना ही पढ़के चलेंगे और इस मुबारक साह का उत्रादिकारी हुआ आगे चलकर मेरे प्यारे बच्चो कौन सा मुहम्मद साह तो कौन सा हुआ साथी हो मुहम्मद सा इस वक्ती ने 1434 इस्वी से लेकर 1443 इस्वी तक सासक रहा इसके सासनकाल में लोधी वंस के सानस्था पक बहलोल लोधी रहता था ठीक है इसके सनक्षण में रहता था कौन बहलोल लोधी तो कौन रहता था मेरे पैरे बच्चो बहलोल लोधी इसके सनक्षण में रहता था और इसने बहलोल लोधी को एक उपादी दी थी खान ए खाना खान ए खाना के उपादी धारन की थी और ये बहलोल लोदी से इतना अधिक प्रेम करता था कि अपने पुत्र के समाने समझता था और अपना बेटा कहकर या पुत्र कहकर फुकारता था कि इसको बहलोल लोदी को ठीक है बहलो लोदी के बाद इस वंस का साथ होता है साथी कौन सा अलाउद्दीन आलम सा और अलाउद्दीन आलम सा के बाद मेरे प्यारे बच्चो जैसे इस वंस का साथ होता है कौन अलाउद्दीन आलम सा इस ये वंस जो होता है आपका समाप्त हो जाता, इसके बाद बहलो लोदी वन्स की स्थापना करता है, ठीक है, जो कि 1451 लेकर 1526 इसवी तक जाता है, और पानी के पिरतम युद्में ये समाप्त हो जाता है, ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों, इस वन्स का अगर हम अंतिम सासक की बात करें तो अंतिम सासक कौन था कौन सा था मेरे प्यारे बच्चो अलाउद्दीन आलम सा कौन सा मेरे प्यारे बच्चो अलाउद्दीन आलम सा इस वन्स का अंतिम सासक कौन था मेरे प्यारे बच्चो अलाउद्दीन आलम सा इस वन्स का अंतिमसासक हुआ करता था नूट करेंगे से चलो महम्मद साथ 14-14-14-43 तक अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा मुटी-मुटी जान कारे लेंगे किसके बारे में मेरे प्यारे बच्चो किसके बारे में यहां पर लोदीवन्स के बारे में ठीक है लोदीवन्स ठीक है पूरा का पूरा टाइम चला मेरे प्यारे बच्चो कल लोदीवन्स के बारे में बात करेंगे और मुगल सामराज्य भी शुरू कर देंगे तो कब से कब तक 1451 इसवी से लेगर 1526 इसवी था इसका जो संस्थापक हुआ मेरे प्यारे बच्चो कौन हुआ पहलोल लोदी इस वन्स का संस्थापक कौन था पहलोल लोदी पहलोल लोदी के बाद आए आपके सिकंदर लोदी सिकंदर लोदी के बाद आये मेरे प्यारे बच्चो इब्राहिम लोदी इब्राहिम लोदी ठीक है सिकंदर सिकंदर लोदी के बाद गोना आये मेरे प्यारे बच्चो इब्राहिम लोदी तो साथी चलते हैं और अगले पांच सुन में देखते हैं हमने क्या गया बढ़ा है फिर आज की लाजकुम यहीं तक रखते हैं ठीक है चलिए तो को यहीया बिन एहमद सरहिंदी की पुस्तक तारीक ए मुबारक साही जिसमें फिरोसा तुकलक की नहर प्रिनाली के बारे में बताया जाता है और यह मुबारक साह के सनक्षन में रहा करता था यहीया बिन एहमद सरहिंदी हेंडरी एलियट नामक एक इत्यासकान ने इसे सल इस के बाद मुखंतर अधिकारी हुए इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों अबु करक महांब spots. किया इसके बाद तुकलक वंस का अंतिम सासक नासुरुद्दिन महमूद तेरे सो फिचानु से लेकर चोदे सो चोदे इस्वी लगवग उनिस वर्थ तक सासन करता है और यहीं पर खतम होता है दिल्ली सल्तनत का सबसे अधिक समय तक सासक करने वाला वंस तुकलक वंस ठीक है यहाँ पर बात करते हैं साथी हम सयद वंस के बारे में तो चार फिर मुक्सासक होए खरिज खान दूसरा मुबारक सा पुस्तक है यह और यह जो इसका उत्रगादी हुआ करता था तैमूर का सारुक के प्रतिनली के रूप में काम करते थे दोनों बाब बेटे और इसने रह पर बात करेंगे लोदीवनिस की बारे मात करेंगे चोदेशा क्यामन से पंद्रेशऑ ता किसे ने इस आसंद गया पीर बेहलोल लोदी、 सकंदर लोदी और मेरे पैरे बच्चों इबराहिम लोदी पानी पतके प्रतम ज्युद के बाद धिली सल्टनत का पूरी तारह से कि parity हो जाता है और फिर भारत में आता है मुगल एइंपायर यानी मुगल सामराज जेट हुसाथी के आज किलास के तरह है रहे होगती मिलते हैं आप से कल अगले किलास में THANK YOU थैंक यू सो मुझ जैन